Hello everyone, welcome to my channel Flaming Life with Sudha. कैसे हैं आप लोग, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आशा करती हूँ आप सभी लोग बिल्कुल ठीक होंगे। Chaitra Navratri शुरू हो गई है और सभी के घरों में पूजा शुरू हो गई होगी, सभी लोग बिजी होंगे। Chaitra Navratri ka pahla din है और कहा जाता है कि इस दिन शैलपुत्री माता की पूजा की जाती है और इस दिन पीले रंग के वस्त्र पहनने चाहिए और देसी गाय के देसी घी से बनी हुई किसी भी चीज़ का भोग लगाना चाहिए माता रानी को प्रसाद के रूप में। तो आगे मैंने देसी घी से बनी हुई Aata ka halva बनाया था, जिसका मैंने भोग लगाया था शाम को जाके। सुबह का टाइम जो है काफ़ी बिजी है क्योंकि इस दिन पूरी तरह मंदिर को नए तरीके से साफ़ करके, सफाई तो मैंने एक दिन पहले अच्छे से कर ली थी, डीप सफाई कर ली थी मंदिर की, और लेकिन मैं काफ़ी कुछ सामान मंदिर का ला नहीं पाई थी। तो अभी जाके मैं सुबह ही जाके पास में ही जो मंदिर का सामान मिलता है वो पूरी शॉप थी, तो वहाँ से मैं नए कपड़े लेके आई जो चौके पे बिछाना था, और कुछ फ्रेश फूल की माला लेके आई और माता के जो फ़ोटो पे मुझे चुनरी लगानी थी वो सारी चीज़ें लेके आई, और भी जो पूजा के सामान थे वो लेके आई। तो उसमें भी टाइम लग गया। तो यहाँ पर मंदिर को मैं पूरी तरह से सेट कर रही हूँ और बाहर से मैं मिट्टी भी लेके आई थी जिसमें मुझे जौ की खेती लगानी है। तो मैंने तो यहाँ पर घर की परात ली है और उसे अच्छे से साफ़ करके उसमें जो सैंड होता है यानी कि रेत, वो लेके आई हूँ, वो डाल दूँगी और उसकी अच्छे से लेयर लगा के उसमें थोड़ा सा गीला करके उसमें जौ अच्छे से डाल के रख दूँगी। और बस हर रोज़ उसे थोड़ी सी सिंचाई करनी पड़ती है और माता रानी के आशीर्वाद से अच्छे से जौ की खेती हो जाए। जितनी हरी भरी खेती होती है उतनी ही आपकी लाइफ भी हरी भरी रहती है, ये इसका इंडिकेशन होता है। तो जितनी अच्छी बढ़ोतरी होगी जौ की खेती की, जितना अच्छे से वो घना होगा, उतनी ही पोरस पोरस होगी आपकी लाइफ। तो मम्मी भी है साथ में, मम्मी भी बिल्कुल नहा धो के रेडी हो चुकी हैं पूजा करने के लिए। और यहाँ पर मैं जौ डाल रही हूँ, तो कुछ जौ तो नहीं निकलेंगे, कुछ जौ निकल जाएंगे, इसलिए थोड़ा सा मैंने ज़्यादा क्वांटिटी में एक अच्छी सी लेयर लगा दी है। और हल्का सा मैंने उसे मिट्टी में जो हमारी रेत है उसमें बिठा दिया और ऊपर से थोड़ा सा रेत का, रेत को और स्प्रेड कर दिया है। और बस इसी रेत के बीच मैं रखती हूँ कलश को। तो ये जो puja vidhi है इसमें आ, किसी को कुछ भी एक्स्ट्रा सोचने की ज़रूरत नहीं है कि यहाँ पे मैं कैसे कर रही हूँ या आप लोग कैसे करते हैं। ये तो ऐसी बात है, यथाशक्ति तथा भक्ति, जैसी आपकी शक्ति है उस भक्ति के साथ आप माता रानी की पूजा कर सकते हैं। जैसा आपके घर में इस puja vidhi को किया जाता है उस हिसाब से आप puja vidhi करते हैं। इस puja vidhi में ऐसा कुछ भी नहीं है कि सेम प्रोसेस ऐसा ही ऐसा करना है। यहाँ पर जैसा मैं करती आई हूँ हर साल उसी विधि से कर रही हूँ। मैं बहुत साधारण तरीके से, बहुत सिंपल तरीके से करती हूँ।
बस आपके मन में अच्छा विश्वास होना चाहिए, मन साफ होना चाहिए, माता के लिए पूरा प्रेम होना चाहिए। फिर उस प्रेम के साथ आप जैसे भी पूजा करें आपको फल मिलेगा, आपको माता रानी का आशीर्वाद मिलेगा। तो मेरी भी जैसी शक्ति थी, जैसा मुझे, जैसा मैं करती आती हूँ, जैसे मेरे घर में किया जाता है, उस हिसाब से मैंने इस puja vidhi को कंप्लीट किया है। और नौ दिन मैं यहाँ पर अखंड ज्योति जलाने वाली हूँ और मैं व्रत नहीं रख रही हूँ। मैं जब पूजा करती हूँ सुबह तो तब तक कुछ नहीं खाती हूँ, सिर्फ चाय पीती हूँ और पूजा करने के बाद फिर खाना वगैरह हम खा लेते हैं। तो शाम की आरती हो जाती है, सुबह की आरती हो जाती है। तो पहले दिन यहाँ पर Kalash स्थापना हो चुकी है, मंदिर अच्छे से सज चुका है और यहाँ पर मैं और मम्मी माता रानी के लिए आरती कर रहे हैं। तो फाइनली माता रानी के पहले दिन की पूजा हो चुकी है, Kalash स्थापना हो चुकी है। तो यहाँ पे शाम को मैंने देसी घी से बना हुआ प्रसाद का भोग लगाया था, जिसकी रेसिपी मैं शेयर करने जा रही हूँ। तो यहाँ पर घर पे ही मैंने बना के रखा था, जो हम गाय का दूध लेते हैं उसकी ही मलाई इकट्ठी करती हूँ और उसका ही बिल्कुल साफ़ सुथरा घी है मेरे पास। चीनी रख ली है और थोड़ा सा आटा रख लिया है, तो आटे का हलवा बना रही हूँ देसी घी के साथ। तो पहले दिन देसी घी के साथ माता रानी को प्रसाद का भोग लगाया जाता है। कुछ पिस्ता काट के रख लिया है, थोड़ा इलायची का पाउडर है जो डिब्बे में बिल्कुल थोड़ा सा बचा है। दूध ले लिया है, दूध के साथ बना रही हूँ, अच्छा फ्लेवर, रिच फ्लेवर आएगा। तो यहाँ पर मैंने गैस ऑन करके एक पैन रख लिया है। तो देसी घी में घी को भुनेंगे तो रेसिपी फटाफट है और सभी को आती होगी, फिर भी मैं शेयर कर दे रही हूँ। तो अभी यहाँ पर मैंने एक बड़ा चम्मच भर के देसी घी डाला है और यहाँ पे आटा को ट्रांसफ़र कर दिया है और धीमी आंच पर आटा को देसी घी के साथ मिक्स करते हुए अच्छे से सुनहरा होने तक भून लेंगे, जब तक इसकी भीनी भीनी खुशबू ना आने लगे। तो यहाँ पर शाम के पाँच बज चुके हैं और जब शाम की आरती करूँगी उस समय ये प्रसाद मैं भोग में चढ़ाने वाली हूँ। तो यहाँ पर ऑलमोस्ट भून लिया है और ये पैन जो है काफ़ी गर्म हो चुका है। गैस बंद कर दिया है ताकि आटा जो है ओवर रोस्ट ना हो जाए। और यहाँ पर इसके बाद मैं दूध डालूँगी, गैस बंद है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे चीनी डाल दी है, जितना मीठा आप पसंद करते हैं उसे आप चीनी डाल लें। थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल दिया है।
मिक्स करेंगे इसको अच्छे से। गैस बंद है क्योंकि मेरा पैन काफ़ी गर्म है। तो यहाँ पर गैस बंद करने के बाद ही आप दूध डालें, क्योंकि जब गैस ऑन रहेगी और पैन और जो आटा है वो काफ़ी गर्म रहेगा तो बहुत जल्दी सूख जाएगा और काफ़ी बबल्स आने शुरू हो जाएंगे। तो जब भी आप कोई हलवा बनाते हैं तो आपका जो सूजी का हो या आटा हो या कढ़ाई जो काफ़ी गर्म होती है, तो जब भी कुछ पानी या दूध ऐड करते हैं तो थोड़ा सा गैस बंद करने के बाद ही ऐड करें। और जब आप दूध या पानी जिसके साथ भी बना रहे हैं उसको अच्छे से सूजी या आटा जिसका भी हलवा बना रहे हैं उसके साथ जब अच्छे से उसको मिक्स कर लेना तो फिर आप गैस ऑन करके उसे पका सकते हैं। तो यहाँ पर हाफ़ कप दूध ऐड कर दिया है मैंने, हाफ़ कप थोड़ा सा आटा लिया था और देसी घी मैंने फिर एक टेबल स्पून डाला है। आ, मतलब जब भी आप हलवा बना रहे हैं सूजी का या आटे का, तो जब तक एक थोड़ी सी चमक ना आ जाए घी की ऊपर, हलवे के ऊपर, तब तक वो अच्छा लगता नहीं है, उसका टेस्ट अच्छा आता नहीं है। तो जब भी आप कोई हलवा बनाएं तो थोड़े से घी के साथ भुनें, लेकिन जब दूध या पानी डालते हैं उसके बाद अगर आप देखें कि जो हलवा का टेक्सचर है वो बिल्कुल भी घी स्प्रेड नहीं हुआ है या घी की चमक नहीं आई है, तब आप उसके बाद थोड़ा सा घी डालते हुए उसे भून सकते हैं। जब आपको दिखे कि एक अच्छी सी लेयर हलवा के ऊपर दिखने लगी है, पैन में एक थोड़ा सा घी की चमक आ गई है, फिर आप घी डालना बंद कर सकते हैं। तो मैंने दो तीन चम्मच बाद में भी घी डाला है, जिससे आप देख सकते हैं घी बहुत ज़्यादा नहीं है और हलवा भी अच्छे से कलर के साथ पक चुका है और पैन में हलवा के ऊपर हल्की सी घी की चमक आ गई है, जिससे हलवा देखने में भी अच्छा लगता है और खाने में भी स्वाद बढ़ जाता है। तो यहाँ पे हलवा मैंने बाउल में निकाल दिया है माता रानी के मंदिर में रखने के लिए, भोग लगाने के लिए, और थोड़ा सा ऊपर से पिस्ता डाल दिया है और बस यहाँ माता रानी को शाम को मैंने भोग लगा दिया है। तो बस आज Chaitra Navratri के पहले दिन का ब्लॉग यहीं तक है। अगले दिन का ब्लॉग पाने के लिए बने रहिए मेरे साथ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करिएगा। मिलती हूँ अगले दिन अगली वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखें। जय माता दी।